देखो, जो सीएम आवास पर स्वाति मालीवाल के साथ बदतमीजी हुई है, मारपीट हुई है, पहली बात तो ये है कि इस तरह की घटना मेरे ख्याल में देश में नहीं हुई होगी पहले। उसको सीएम आवास नहीं, उसको गटर आवास बोलो एक तो, क्योंकि इस तरह की घटनाएं वहीं होती हैं, वहीं गंदगी होती है, गटर में ही इस तरह की गंदगी होती है। और जो ये घटना हुई है ये पूरी तरह से साजिशन, सोच समझ के की गई घटना है और ये बहुत बड़ा एक षड्यंत्र है। और मैं तो ये कहना चाहूँगा, स्वाति की जान को खतरा है, ऐसा ना हो कुछ दिन के बाद आवे कि एक्सीडेंट हो गया, तो इस तरह की घटना होना, तो मेरा तो ये मानना है कि एफआईआर होनी चाहिए, दिल्ली पुलिस से एफआईआर करे और उसको खुद को भी सामने आना चाहिए, क्योंकि वो काफ़ी ट्रॉमा में है, सदमे में है, उसको सामने आकर सारी चीज़ बतानी चाहिए। और एफआईआर उसमें, क्योंकि सीएम हाउस जो बोल रहे हो आप, तो वहाँ पे जो जो भी लोग उस टाइम पे मौजूद थे जब ये घटना हुई है, किसके कहने पे हुई है ये स्वाति बताए, और उसमें मुख्यमंत्री केजरीवाल के ऊपर ऑलरेडी एफआईआर होनी चाहिए, क्योंकि उसके बिना, उसकी अनुमति के बिना जिस आदमी का नाम आ रहा है, जिस पीए का, उसकी कोई औकात नहीं है वो इस तरह की घटना कर दे। तो ये घटना सोच समझ के षड्यंत्र के तहत हुई है और उसकी जान को बड़ा खतरा है। और अभी मैं खबर देख रहा था एक, क्योंकि वो हमारी कोई ये नहीं है कि भाई कोई पूर्व पत्नी है उस होने के नाते नहीं कह रहा हूँ मैं ये बात है, क्योंकि उसने लाखों महिलाओं के लिए काम करा है। पूर्व पत्नी होने का मतलब होता और उसके हिसाब से काम करते तो अब तक जो हाथ लगाने वाला है स्वाति को, उसके हाथ तोड़ चुके होते हम, और जो आदेश देने वाला जुबान से उसकी जुबान को खींच लेते। ये मामला लाखों महिलाओं का है जिसके लिए उन्होंने काम किया, और ये एक विश्वास की बात है। अगर वो नहीं बोलेगी तो रोज मरना पड़ेगा। वो मान सम्मान स्वाभिमान बड़ी चीज होती है। और जो संजय सिंह कल बयान दे रहे थे कि हम कार्रवाई करेंगे, वो कौन सी कड़ी कार्रवाई होती है, संजय सिंह को मैं ये कह रहा हूँ, अभी वो पता चला कि घर पे गए हैं, तो संजय सिंह एमपी साहब, भाई आप तो उसको अपनी छोटी बहन मानते थे, अब उसके नाम की मंडवाली मत करें। अगर हिम्मत है तो वहां स्वाति के घर जाने की बजाय थाने में जा और एफआईआर करवा और स्वाति को साथ लेके जा। ये मंडवाली का काम छोड़ दे, मंडवाली मत करे। अगर दीन ईमान है ना तो जो घटना हुई है वो उस देश के सामने बताओ। और भाई ये जो घटना हुई है छोटी मोटी नहीं है, बहुत बड़ा षड्यंत्र, बहुत बड़ा स्कैंडल है, इसके ऊपर बोलना चाहिए स्वाति को। और मेरा तो अपना यही मानना है कि देश की और भी जो महिलाएं उससे उनका भी हौसला टूटेगा। अगर एक अध्यक्ष रही हुई महिला आयोग की सांसद है अब, और वो भी नहीं बोलती, उसके साथ इतनी बड़ी घटना होगी, वो भी अगर जाकर थाने में एफआईआर नहीं लिखवाएगी तो भाई नॉर्मल घर की लड़कियां महिलाएं वे कैसे करेंगी? तो इसलिए मेरा तो यही मानना है कि इसके ऊपर जांच होनी चाहिए। और दिल्ली सीपी को मेरी रिक्वेस्ट है कि उनकी जो जान है वो खतरे में है, चाहे गृह मंत्रालय है, कोई भी जो भी एजेंसी है, उनको अपना काम करके उसकी जान को बचाना चाहिए।
कुछ भी हो सकता है, किसी भी तरह का कोई भी प्रेशर हो सकता है, क्योंकि ये तो मुझे पता है वो लड़ने वाली है, मर्दानी है, झांसी की रानी है। अब एकदम दो तीन साल में क्या हो गया मुझे ऐसा पता नहीं है कि क्यों नहीं बोल पा रही, या तो ट्रोमा में है, सदमे में है, जो घटना हुई किसी के भी साथ होगा तो आदमी होगा सदमे में, तो बोलना तो चाहिए। चुप रहेंगे तो सीधी बात है लोग बीस तरह की बात कराएंगे।
कारण क्या मानते?
कि कारण तो मन के बेरा, कारण तो उड़े बेरा पाटेगा, उससे ने बेरा पाटेगा, उस चीज का तो मुझे नहीं पता। इसीलिए तो कह रहा हूँ ना मैं, एफआईआर हो उड़े जो भी लोग थे जांच पड़ताल हो, और वो जो पी है वो तो बलि का बकरा है, वो कुछ नहीं है, वो तो बलि का बकरा, भेड़िया कोई और है।